bpsc 70वीं PT परीक्षा 2024 एग्जाम को लेकर महत्वपूर्ण अपडेट। तो चलिए फटाफट आप सभी देखिए। सबसे पहला चीज़ देखिएगा क्वेश्चन का लेवल, तो 40 से 50 प्रतिशत प्रश्न यूपीएससी लेवल के पूछे जाएंगे। तो देखिए इन सभी चीज़ों से आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है। दूसरा चीज़ देखिएगा एग्जाम, तो इस बार दोस्तों बड़ा बदलाव ये हुआ है कि बीपीएससी की परीक्षा दो दिन ली जाएगी। तो फिर अगर दो दिन इस तरह से परीक्षा होगी तो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन ये सब प्रक्रिया अपनाया जाएगा। तीसरा चीज़ फॉर्म, इन सभी चीज़ों के बारे में, बहुत सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं। तो चलिए आप सभी हर एक चीज़ के बारे में देखिए कैसे क्या तैयारी करना है जिससे आपका रिजल्ट हो जाए। आप देखिएगा तो बीपीएससी के इतिहास में इस बार की वैकेंसी सबसे अधिक है, उन्नीस सौ सत्तावन पदों पर वैकेंसी आई है। रूल यह है कि पीटी एग्जाम में वैकेंसी का दस गुना, तो लगभग बीस हज़ार स्टूडेंट का रिजल्ट दिया जाएगा पीटी एग्जाम में। तो यहाँ पर देखिए जब बीस हज़ार में रिजल्ट नहीं हो पाएगा तो फिर यहाँ पर तीन सौ चार सौ पदों पर वैकेंसी दी जाती है, तो उसमें कैसे रिजल्ट होगा। तो इसलिए आप सभी अच्छे से तैयारी कीजिए जिससे इस बार आपका इसमें रिजल्ट हो जाए। ये तो हो गया बीस हज़ार रिजल्ट आएगा, आप जो भी बीस हज़ार पास करेंगे मेंस एग्जाम देना है, फिर इसके बाद इंटरव्यू है, फिर आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। और आप में से कौन-कौन फॉर्म फिलअप कर लिए हैं, आपको फॉर्म भरने में अगर किसी भी प्रकार की समस्या आ रही है तो कमेंट कीजिए, अगर कुछ भी डाउट हो फॉर्म से रिलेटेड तो। अभी देखिएगा तो यहाँ पर एडिट का जो ऑप्शन दिया गया है, तो एडिट में ये नहीं है कि ऑल ऑप्शन दिया गया। तो आप में से कौन-कौन चाहते हैं कि बीपीएससी को छात्र हित में और भी एडिट का ऑप्शन दिया जाना चाहिए, क्योंकि अभी देखिएगा तो मात्र चार पांच चीज़ों में बदलाव का ऑप्शन दिया गया है। तो अगर आप लोग मांग कीजिएगा, बीपीएससी को अधिक से अधिक ईमेल कीजिएगा या फिर कॉल के माध्यम सूचित कीजिएगा, तो फिर पता चलेगा छात्रों की और भी समस्या है, तो फिर उस ऑप्शन में भी आपको एडिट का ऑप्शन दिया जा सकता है। चलिए सबसे पहले तो आप सभी यहाँ से न्यूज़ देखिए। तो ये देखिएगा तो आज ही के डेट का न्यूज़ है, सत्तरवीं बीपीएससी पीटी की तिथि बढ़ी, ज़्यादा आवेदन हुए तो दो दिन परीक्षा। तो देखिए यहाँ पर यह है कि अभी देखिएगा तो सत्रह नवंबर का डेट निर्धारित किया गया था। ये डेट जो है नोटिफिकेशन आने से पहले का डेट था, फिर इसमें संशोधन करके अब जो नया डेट है तेरह चौदह दिसंबर है। तो देखिए अब इसी डेट को आप सभी फाइनल मार्क करके चलिए, क्योंकि देखिए बीपीएससी की परीक्षा ये नहीं है कि बार बार डेट बढ़ेगा। और ये डेट बढ़ने का रीज़न बहुत सारे कारण था। पहला चीज़ तो स्टूडेंट यहाँ पर अधिक फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, तो बीपीएससी को भी उस अनुसार तैयारी करनी है जिससे पूरी पारदर्शिता के साथ परीक्षा सब कुछ लिया जाए। और देखिएगा तो अभी क्या है कि फॉर्म भरने का डेट है, तो आप सभी समय रहते फॉर्म सब कुछ फिलअप कर लीजिए। लास्ट समय में क्या होगा, वेबसाइट सही तरीके से काम नहीं करेगा, फॉर्म भरने में भी आपको समस्या आ सकती है। तो तेरह चौदह दिसंबर का डेट है और इसी डेट को लेकर देखिएगा पेपर में भी आ गया, और कल आप लोगों को बताए भी थे कि यहाँ पर तेरह चौदह दिसंबर को परीक्षा होने जा रही है। और इसको लेकर देखिएगा बीपीएससी की ओर से सभी जिला को लेटर लिखा गया है। तो यानी अब जो परीक्षा होने जा रही है तेरह चौदह दिसंबर को संभावित डेट है। तो देखिए ये हर बार इसी तरह से नोटिफिकेशन इन सभी चीज़ों में नोटिस में लिखा हुआ रहता है संभावित डेट। जब सब कुछ जिला से क्लियर हो जाने के बाद फिर एक बार फाइनल डेट फिर से जारी किया जाता है। तो इसी डेट में परीक्षा की पूरी संभावना। अब ये नहीं कि आप अगर मगर में रहिए कि डेट भी बढ़ सकता है, इन सभी चीज़ों में आपको नहीं पढ़ना है।
अभी का देखिएगा यहाँ पर तो तीन लाख से अधिक पंजीयन आवेदन प्रक्रिया जारी। तो देखिए अभी कुछ ही स्टूडेंट इसमें फॉर्म फिलअप किया है, ये नहीं है कि मैक्सिमम भर लिया। अब maximum student form fill up करने वाले, क्योंकि यहाँ पर देखिए फॉर्म के समय क्या हो रहा है कि सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। तो ये सब चीज़ आपको गलत फिलअप नहीं करना, फिर आपका जब सिलेक्शन होगा अगर आप गलत ये सब जानकारी देकर फॉर्म भरिएगा फिर आपको वही डॉक्यूमेंट सब कुछ मांगा जाएगा डिटेल्स, फिर आपके साथ समस्या आ सकती है। इस अभी देखिएगा तो तीन लाख से अधिक पंजीयन हुआ है, आवेदन प्रक्रिया जारी है और अभी देखिएगा तो उन्नीस सौ सत्तावन पोस्ट के लिए है। तो यह आंकड़ा देखिए सात से आठ लाख नौ लाख तक भी जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो भी ग्रेजुएट स्टूडेंट है सभी फॉर्म फिलअप करेंगे। राज्य की सबसे बड़ी परीक्षा है तो हर कोई चाहते हैं कि बीपीएससी की परीक्षा दे और इस बार सीट इतना है कि कोई इसमें छोड़ने वाला नहीं है। यहाँ से चलिए अब परीक्षा पैटर्न इन सभी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो ये देखिएगा तो आज ही की डेट का न्यूज़ है, यहाँ पर और भी चीज़ों के बारे में है कि यहाँ पर तेरह चौदह दिसंबर को बीपीएससी परीक्षा का डेट निर्धारित किया गया था, लेकिन अपरिहार्य कारणवश इसे स्थगित किया गया। अब जो नया डेट है तेरह चौदह दिसंबर है और यहाँ पर आवेदन का डेट देखिएगा तो अठारह अक्टूबर है। तो आप सभी समय रहते अपना फॉर्म फिलअप कर लीजिए। ये मत सोचिए कि यहाँ पर डेट बढ़ेगा, अगर मान लीजिए डेट बढ़ाया भी जाता है दो चार पाँच दिनों का एक सप्ताह का बढ़ाया जाएगा, लेकिन कन्फर्म नहीं है, ये बीपीएससी पर डिपेंड करता है। अगर मैक्सिमम स्टूडेंट समय रहते फॉर्म फिलअप कर लेंगे तो फिर डेट बढ़ाने की कोई खास ज़रूरत नहीं है। इसलिए आप लोगों का टारगेट ये होना चाहिए कि हम बारह तेरह तारीख तक फॉर्म फिलअप कर ले, क्योंकि लास्ट में देखिएगा तीन चार दिन सही तरीके से वेबसाइट भी काम नहीं करेगा। इस बार हज़ारों में लाखों में स्टूडेंट फॉर्म फिलअप कर रहे हैं। यहाँ पर और भी चीज़ों के बारे में है कि यहाँ पर पूरी पारदर्शिता के लिए देखिएगा तो कल आप लोगों को लेटर दिखाया जिसमें देखिएगा ए बी सी तीन कैटेगरी में एक्सीलेंट, वेरी गुड, इसके बाद गुड, इस तरह से तीन कैटेगरी में था। एक बेंच पर एक ही स्टूडेंट को बिठाना है, अगर पाँच फीट से बड़ा बेंच है उसी कंडीशन में यहाँ पर देखिएगा तीन फीट के बेंच तक मात्र एक परीक्षार्थी, पाँच फुट के बेंच पर दो परीक्षार्थियों को बैठने की व्यवस्था। इसके बाद जितने भी एग्जाम सेंटर है सभी पर लैब कैमरा लगाया जाएगा, तो ये पिछली बार भी लगाया गया था, लैब मॉनिटरिंग ये सब चीज़ें सारा कुछ किया जाएगा। अब यहाँ से देखिएगा परीक्षा पैटर्न के बारे में, तो परीक्षा के पैटर्न में हुआ बदलाव, इस बार 40 से 50 प्रतिशत प्रश्न यूपीएससी पैटर्न पर पूछे जाएंगे। तो देखिएगा यहाँ पर तो प्रभात खबर की ओर से ये न्यूज़ यहाँ पर बताया गया है। तो देखिएगा प्रभात खबर संवाददाता अनुराग प्रधान ने प्रथम चरण की तैयारी के मद्देनज़र यहाँ पर देखिएगा परीक्षा एक्सपर्ट से बात की है इसको लेकर। तो यहाँ पर देखिए अब आपको ये डर लग रहा होगा कि 40 से 50 प्रतिशत, चालीस प्रतिशत का मतलब ये हो गया कि टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन, उसमें 60 क्वेश्चन। तो देखिए पिछली बार की अगर आप बात कीजिएगा, देखिए हर एग्जाम में ऐसा होता है कि लगभग चालीस, तीस से चालीस प्रतिशत क्वेश्चन टफ रखा जाता है और स्टूडेंट क्या करता है कि इसी टफ के चक्कर में एग्जाम खराब कर लेते हैं। तो आपका टारगेट ये होना चाहिए, देखिए अगर टफ भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ये नहीं कि डेढ़ सौ का डेढ़ सौ टफ ही पूछा जाएगा, सौ क्वेश्चन आप जो पढ़े हैं, जो भी लुसेंट अन्य बुक में दिया हुआ फैक्ट उसी से रिलेटेड पूछा जाएगा। बाकी आपको पचासी क्वेश्चन टफ देखने को मिलेगा। अगर ये टफ है तो सबके लिए टफ रहेगा। तो आपका टारगेट ये होना चाहिए कि जो आसान सौ क्वेश्चन है इसमें हम मैक्सिमम क्वेश्चन बना लें, बाकी टफ में कुछ ऑप्शन से आप अगर बना पाते हैं तो उस अनुसार बनाइएगा।
अब ज़्यादा टफ क्वेश्चन आएगा तो होगा क्या कि आपको कटअप बहुत डाउन देखने को मिलेगा। पिछली बार देखिएगा 4000 से भी कम रिजल्ट जारी किया गया था, तब देखिएगा कटअप जो इक्यानवे गया था, इस बार 20000 रिजल्ट आएगा। तो अगर क्वेश्चन का लेवल उनहत्तरवीं से भी हार्ड रखा जाएगा तो फिर क्या होगा, कटअप और डाउन जाएगा। पिछली बार इक्यानवे पर जनरल कैटेगरी का रिजल्ट, और इस बार हो सकता है कि अगर बहुत टफ लेवल पर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो पचासी से भी कम आ सकता है। तो अभी देखिएगा जो सौ क्वेश्चन नॉर्मल रहेंगे, जो अन्य बुक में फैक्ट जो भी आप पढ़े हैं, तो ये आपका गलत नहीं होना चाहिए। अगर ये इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन आप सही बना लीजिएगा तो फिर क्या होगा कि आप रिजल्ट आसानी से पीटी एग्जाम में आपका हो जाएगा। तो इन सभी चीज़ों से आप बिल्कुल भी मत डरिए, जो भी यहाँ पर सिलेबस पैटर्न दिया हो उसी अनुसार आप सभी को तैयारी करना है। एक वीडियो में हम आप लोगों को टॉपिक हर एक चीज़ के बारे में बताने वाले हैं और उनहत्तरवीं में यूपीएससी एग्जाम से कितना क्या क्वेश्चन रिपीट हुआ था, क्वेश्चन बैंक, इन सभी चीज़ों से उसके बारे में भी आप सभी को बताने वाले हैं। तो अगर आप सभी चैनल पर पहली बार आए हैं तो ये आपके काम का चैनल है। बिहार के जितने भी प्रतियोगिता परीक्षा है सभी का अपडेट के साथ साथ तैयारी भी करवाते हैं। BPSC पीटी एग्जाम के लिए आप लोगों को जितने भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है सभी करवाने वाले हैं। करेंट अफेयर्स, बिहार जी के और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण टॉपिक पर आप लोगों को वीडियो मिलने वाला है, इसलिए आप सभी चैनल के साथ जुड़ जाइए। यहाँ पर देखिएगा तो इस बार बहुत सारे क्वेश्चन जो आप लोगों को स्टेटमेंट बेस्ड देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखिएगा तो 40 से 50 प्रतिशत क्वेश्चन यूपीएससी लेवल पर आएंगे। तो इसमें देखिए स्टेटमेंट मैचिंग आधार पर पिछली बार भी पूछा गया था, तो इस बार क्या होगा कि नंबर ऑफ क्वेश्चन और आपको अधिक देखने को मिलेगा। तो ऐसे में क्या होता है कि कुछ भी चीज़ अगर पूछा जाएगा उसके बारे में आपको फैक्ट अच्छे से क्लियर है तभी बना पाइएगा। और ख़ास करके आपको टफ जो क्वेश्चन देखने को मिलेगा साइंस सेक्शन में और हिस्ट्री सेक्शन में ज़्यादातर आपको क्वेश्चन टफ देखने को मिलेगा। तो आप सभी देखिएगा बीपीएससी में सबसे अधिक जो वेटेज रहता है इतिहास का, लगभग 35 क्वेश्चन इतिहास से ही पूछा जाता है, तो इसको आप अच्छे से देखिए। और बाकी बिहार जीके तो पिछली बार कम ही पूछा गया था, तो ऐसा नहीं है कि इस बार कम पूछा जाएगा, इस बार हो सकता है कि पिछला पैटर्न जो 20-25 का है उस अनुसार पूछ दे। तो ये सब चीज़ों को आप अच्छे से कंप्लीट करके जाइए। और साइंस में देखिएगा तो साइंस में खास करके थोड़ा हाई लेवल का टफ क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इन सभी चीज़ों को आप अच्छे से कंप्लीट करके जाइए। बाकी यहाँ पर आपका मेन टारगेट होना चाहिए डेढ़ सौ क्वेश्चन में देखिएगा तो सौ क्वेश्चन ऐसे रहने वाले जो आप पढ़े हैं, जो भी चीज़ें आप पढ़े हैं उसी से रिलेटेड, बाकी पचास क्वेश्चन आपको टफ मैक्सिमम देखने को मिलेगा। तो आपका टारगेट ये होना चाहिए कि जो सौ क्वेश्चन है ये आप अच्छे से उसको रिवीजन करके जाए, जिससे आपका इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन सही हो जाए। बाकी इस पचास में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो आप ऑप्शन के अनुसार बना लीजिएगा। तो इस तरह से आप देखिएगा तो आसानी से आपका रिजल्ट हो जाएगा। अगर बहुत टफ क्वेश्चन पूछा जाता है तो उस कंडीशन में क्या होगा कि आपको कट ऑफ बहुत डाउन देखने को मिलेगा।